नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सबीना तामंग देशमुक आप देख रहे हैं कच्चा चिथा गाजा पर इस्राइल की बंबारी को लेकर रूस ने बहुत कड़ा रुख अक्तियार कर लिया नमबर वन चानल के इस नमबर वन शो में आज सबसे पहले बात पोतिन की तरफ से आई वार्निंग की करने जा रहे हैं गाजा पर इस्रेल के बंबारी ने अब अमारिका और रूस को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया रूस ने कहा कि पश्यमेशिया का ये यूध अब बाखी इलाकों तक भड़क सकता है सवाल ये है कि क्या रूस अब ऐसी जंग की वार्निंग दे रहा है जिसमें इस्रेल विश्व यूध का एपिसेंसर बन जाएगा एक तरफ गाजा में बंबारी चल रही है इस्रेल का युध गाजा को पूरी तरह तबाह करने जा रहा है दूसरी तरफ इस्रेल पर हमला करने के लिए लेबना, सीरिया और इरान की वाज तयार बैठी है और तीसरी तरफ अमेरिका की सेंट्रल कमांड का बेड़ा इस्रेल को बचाने के लिए भूमध्य सागर में बहुँच चुका है ये अमेरिका का सबसे खतरनाक बेड़ा माना जाता है यूएसेस फोर्ड यूरप के आसपास तैनात रहकर उत्तरी अफ्रीका और बश्चिन एजिया में किसी भी वक्त बंबारी के लिए तयार रहता है अचाना किस एरक्राफ्ट में हरकत बढ़ गई है फाइटर एरक्राफ्ट लगातार लॉंच किये जा रहे हैं और इस पर तैनात स्पेशल फोर्ड किसी भी वक्त ऑपरेशन के लिए लॉंच की जा सकती है घाजा में हालात बहुत नाजोक है इसरैल दिन रात बंबारी कर रहा है सैक्मों लोगों की मौत हो चुकी है इसरैल अब अपने उपर हुए अटैक का बहुत बेदर्दी से बतला लेना चाहता है और यही वज़े है कि उसके बंब अब आम, नाग्रेक और हमास के बीच फर्क नहीं कर पा रहे है इस वक्त घाजा में जितनी भी इमारतें इसरैल की बंबारी में ढहती जा रही है वहां मलबे से बच्चों और बुड़ों की लाशे निकाली जा रही है ऐसी हर तस्वीर को देखकर फिलस्तीन का समर्थन करने वाले देशों में गुस्सा उबाल खा रहा है मरकज मालूमात फी वजारत तस्चहा इस्टिशाद 413 मौातिनन मिन हम 78 तिफलन वह 41 सेड़ा बिल इदाफ़ा इला तस्जील 2300 जरीह सवाल है कि आगे क्या होगा तो इसका जवाब है जितनी मौत होगी गुस्सा दोनों तरफ उतना बढ़ता जाएगा पहले ही पूरी दुनिया में कोहराम मचा हुआ है दुनिया भर में गाजा को बचाने के लिए प्रदर्शन हो रहे हैं यह बगदाद है और यहां लोग हजारों की दादाद में सड़कों पर मिकल कर प्रदर्शन कर रहे हैं इसरेल के साथ साथ अमेरिका के खिलाब बेनारे बाजी हो रही है इरान के साथ साथ लबनन में भी घाजा के लिए समर्थन तेज हो गया है बेरूत में फिलस्तीन और हिजबल्ला का जंडा लेकर लोग साथ को पर उता रहे हैं आदी जहीन दाम इख्वनन मुकावमीन ली फलस्तीन मुखतलाइब आनने रिसेले जिद्दन हमे ली मुतबबइईन सहाईना लेकिन हालात तो इसरेल की अंदर भी बहुत नाजोग है सैक्रो लाशे उठाने के बाद इसरेल अब आर पार करना चाहता है और उसका टार्गेट है घाजा और वहाँ पर मौजूद हमास के अटे लेकिन इसरेल को तीन तरब से बहुत बड़े युद्ध के धम किया चुकी है लेटनन की मिलीशिया हेजबुल्ला ने कहा है कि वो इसरेल पर हमले के लिए तयार है इराक में इरान के समर्थन वाला मिलीशिया भी इसरेल को वार्निंग दे चुका है सीरिया ने अंजाम भुगतने को कहा है तो वहीं मिस्र से लेकर सौधी अरब और कतर से लेकर तुर्की थर गाजा को बचाने के लिए बहां की सरकारों पर दबाव बढ़ने लगा है। ऐसे में बाइडन ने नेतनियाहू को फोन करके कहा है कि अमेरिका इसरेल के साथ है। इसके बाद अमेरिका का सबसे बड़ा बेड़ा पूरवी भूमत दे सागर की तरफ रबाना कर दिया गया। अमेरिका का ये बेड़ा अपने आप में किसी बड़ी नौसेना के बराबर है और इससे निपटना कई देशों के लिए मुश्किल हो जाएगा। यही मेसेज देने के लिए अमेरिका ने अपने सबसे बड़ी फायर पावर इस्रैल के करीब टैनात करने का फ्रैस लाखिया। कोई दुश्मन नहीं जाएगा कि उसके सामने ऐसी चुनौती खड़ी हो जाए। यही भरोसा अमेरिका अब इस्रैल को दिलाना चाहता है। कि समंदर से ओपरेशन चला कर अमेरिका सीरिया पर भी बंबारी कर सकता है। लेबनन के बॉर्डर को भी सेनिटाइज कर सकता है। इस वक्त ये करियर इस्रैल के घाजा के पश्चिम में भूमद इसागर में तैनात रहेगा। और वहीं से ओपरेशन चलाएगा। उसकी रेंज में लेबनन भी होगा, सीरिया भी होगा, तुर्की भी होगा और मिस्र के आसपास का इलाका भी होगा। यहीं से ये इस्रैल के एर स्पेस को सुरक्षित रखेगा और हमला भी कर सकता है। ये सब ओपरेशन अमेरिका के फोड क्लास का करियर और उसके बीडे में मौझूद बड़े बड़े डिस्ट्रॉयर पूरा कर सकते हैं। ऐसा अमेरिका पहले इराक में कर चुका है। उसने अफगानिस्तान में करके दिखाया है। और इरान को भी वो लगातार धमकी देता रहा है। इस्रैल के लिए भी जिराल फोड करियर को भीजना एक बड़ा युद्ध छेट सकता है। दुनिया के सबसे बड़े एरक्राफ्ट कैरियर की। भी कम वजन का है। तो देखिए कितना वजन इसमें है। यहाँ पर एक लाग टन का कम से कम यह है। युएसेस जिराल फोड की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं। और यह एक्राफ्ट कैरियर नुकलियर पावर से चलता है। यहाँ पर इसको आराम से आसानी से पहुंचाया जा सकता है। और इस कैरियर पर करीब 3,009 सेनिक तैनाथ किये जा सकते हैं। यानि कि दुश्मनों के लिए भी यह एक बड़ा टार्गेट बन सकता है। और और अगर आगे की बात की जाए जो टेक्नॉलजी का इस्तमाल इसमें किया जा रहा है इस एरक्राफ्ट कैरियर पर 90 विमान और हेलिकॉप्टर तैनाथ यहां पर किये जा सकते हैं। इसके लिए A-10 थंडर बोल्ट विमान भी है। जो नीचे उड़ते हुए टैंकों के पूरे के पूरे दस्तों को खत्म कर सकता है। इस विमान को फ्लाइंग टैंक भी कहते हैं जिस पर छोटे हत्यारों की गोलीबारी का फर्क नहीं पड़ता। इसके अलाबा अमेरिका के F-15 से लेकर F-16 लड़ा को विमान भी है। लेकिन असली ताकत जो अमेरिका ने इसरेल को बचाने के लिए उतारी है वो है F-35 फाइटर जेट। ये वो फाइटर जेट है जो इसरेल के पास भी है। लेकिन अभी उनकी तादाद सिर्फ 40 है। लेहाजा मल्टी फ्रन्ट के लिए इसरेल की वायुसीना को ऐसे बहुत से विमानों की जरूरत पड़ सकती है। जिसकी भरपाई अमेरिका की मदद से पूरी होगी। F-35 का करीब रहना इसरेल के दुश्मनों को दूर रखने में मदद जरूर करेगा। यह आपके सामने दुनिया का सबसे खतरनाक, सबसे डेंजरॉस फाइटर जेट F-35 है। यह फिफ्स जनरेशन मल्टी रोल कॉमबैक्ट एरक्राफ भी है। इस एक लड़ाकों विमान की कीमत एक हजार करोड रुपए के करीब है। यह अमारिका का सबसे महंगा फाइटर प्लेइन है। यह एक स्टेल्थ फाइटर जेट है जिसका साफ तोर पर मतलब हुआ यह कि रेडार इसे ट्राक नहीं कर पाएगा। जो रेडार की पकड़ में नहीं आएगा। और इसकी बॉड़ी पर एक खास किसम की कोटिंग होती है जो कि रेडार तरंगों को एब्जॉब कर लेता है, सोक लेता है। और इसके लावा इस स्पाइटर जिट का रेडार, एबियोनिक्स और सभी सेंसर जो हैं वो बहुत मजबूत होते हैं और इसी वज़े से यह दूर से खत्रे को सेंस कर लेता है। लेकिन इसके अलावा इसकी क्या खासियत है, पाइलिट का हिलमेट भी बहुत खास होता है, जिसकी कीमत तीन करोर रुपए होती है। यह भी है कि गाज़ा में बंबारी से आम लोगों की जान जा रही है, जिसमें बच्चों की तादार बहुत ज्यादा है। पिछले 48 घंटे से लगातार गाज़ा पट्टी पर इसरायल के लड़ा को विमान बं बरसा रहे हैं। गाज़ा पट्टी के अंदर से लगातार धूआ और आग उड़ती देखी जा रही है। एक तरफ इसरायल ने अपने मरकावा टैंकों को गाज़ा की तरफ रवाना कर दिया है। और तूसरी तरफ दे टाइम्स ओफ इसरायल अकबार के मताबिक गाज़ा पट्टी पर इसरायल के लड़ाकों विमानों ने 800 ठिकानों पर बंबार्डिक की है। इन हमलों के बाद पूरी गाज़ा पट्टी के अंदर चीफ खुकार मची होई है। करें तो क्या करें? क्योंकि एक धमाका होता है, इमारत किरती है और फिर भगदा के साथ ही रेस्क्यो आपरेशन शुरू हो जाता है। और फिर जनाज़े उटने लगते हैं, पूरे घाज़ा के अंदर इस वक्त यही मनजर नजर आ रहा है। करें दीज़ा के साथ हैं, यहागते हम इसमया क्या हैं, पुरा आपरेशने हमारता है, इसक्ति उनाज़े इससाथ और रिता हैं, चल्ज़ा कंसे अजर बाता हैं, ये इस्रेल के प्रधान मंत्री का वो गुस्सा है जो घाजा पट्टी के लोगों पर गहर बन कर थूट रहा है घाजा पट्टी में लगबग 20 लाख लोग रहते हैं लेकिन इस्रेल पर हमास का हमला इतना कूर और भयान कर था कि इस्राइल के अंदर गुस्से की लहर दोल गई जिस तरह हमास ने हमला करके इस्राइल के निहत्थे नागरिकों को भून डाला और महिलाओं, बुजर्गों और इस्राइल के सैनिकों को कैद कर घाजा पट्टी ले गए अब इस्राइल ने भी बेरहम हमला लेना शुरू कर दिया है बेन्यमिन नेतनियाहू खुद इस पूरे हमले का नेत्रित तो कर रहे है रविवार के दिन नेतनियाहू की दो तज़वीरें सामने आई हैं जिसमें ये नजर आया कि नेतन्याहू इस्रैल की एरफोर्स के दफ्तर के अंदर मौजूद है और गाजा पट्टी के अंदर हो रही बंबार्डिंग पर पूरी नजर और निगाह रखे हुए हैं। गाजा पट्टी के अंदर अब मानवा धिकारों का उलंगन बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है। लेकिन इस्रैल डेफेंस पूर्स पहले ही ये कह चुकी है कि ये जंग हमास ने शुरू की है। इसलिए गाजा के अंदर गिर रही हर लाशों का जिम्मेदार हमास है। कि अब गाजा पट्टी के लोग कहीं और चले जाएं क्योंकि वो हमास के आखरी आतन की को दलाश करेंगे। इसके लिए चाहे जो भी करना पड़े। कि अब गाजा पट्टी को एक खुली हवावाला कैद खाना कहती है। गाजा पट्टी सिनाई प्रायद्वीव के उत्तर पूरों में भूमध्य सागर के साथ 363 वर किलोमीटर में फैला हुआ अक्षत रहे। गाजा पट्टी का वो बॉर्डर जो इसरेल से मिलता है वो बॉर्ब वो वायर और इलेक्ट्रोनिक सर्विलांस के जरिये सुरक्षत एक अभेर्द्य सीमा की तरह नजर आता है। गाजा से बाहर निकलने के लिए दो गेट हैं पहला गेट इसरेल की तरफ खुलता है और गाजा का दूसरा गेट एजिप्ट के सिनाई प्रायद्वीब की तरह खुलता है जहां पर इसरेल का नियंप्रन जादा है और एजिप्ट का कम। मैं इस वक्त इसरेल में मौझूद हूँ और इसरेल की आर्थिक राजधानी तेल अवीब से गाजा पट्टी 90 किलोमीटर की दूरी पर है गाजा पट्टी से ही हमास की तरफ से इसरेल पर रॉकेट्स और मिसाइल दागे गए गाजा पट्टी दुनिया के सबसे घणी इनसानी आबादी वाले इलाकों में से एक है जहां सिर्फ एक किलोमीटर के दारे में साढ़े पाँच हजार लोग रहते हैं यहां पर बिचली, पानी और खाने पीने के सामान की सप्लाई इन ही गेट से होती है लेकिन अब इसरेल की लीडिंग न्यूज वेबसाइट दे टाइमस आफ इसरेल ने ये कहा है कि इसरेल के उर्जा मंत्री ने आदेश दिया है कि घाजा के अंदर पानी, बिचली, इंधर और खाने पीने की सप्लाई को काड़ दिया जाए ऐसी स्थिती में यहां रहने वाले 20 लाख लोगों के लिए जीवन का बहुत संकट हो जाएगा अगर देखा जाए तो इसरेल ने घाजा के 20 लाख लोगों को नाकबंदी करके घेद लिया है अनुमान है कि घाजा के अंदर 14,44,000 लोग शर्मार्थी कैंप्स में रहते हैं संयोक्त राश्रिक मताबे घाजा की 65 प्रतिशत से अधिक आबादी गरीबी रेखा के नीचे रहती है घाजा में 50 प्रतिशत लोगों के उम्र 19 साल से कम है घाजा की 3-4 थाई भूमी खेती यो क्या है 16 साल की नाकेबंदी की वज़े से घाजा के अंदर बेरोजगारी की दर 40 प्रतिशत तक है घाजा के अंदर रहने वाले फिलिस्तीनियों का दस्वा हिस्सा सामानने परिस्थितियों में छोटी मोटी नौक्रिया करने के लिए हर दिन इस्रैल की यात्रा करता है जहां उन्हें रात भर रुकने की अनुमती नहीं है 1948 में इस्रैल के निर्मान के बाद अगले दो दस्कों तक गाजा पट्टी पर मिस्ट का कपजा रहा लेकिन 1967 में इस्रैल का शिक्स डे वार में अपने अरब पडोसियों पर जीत के बाद अगले 38 सालों तक गाजा पट्टी पर इस्रैल ने अपना नियंत्रन पनाई रखा अपने नियंत्रन के दोरान इस्रैल ने गाजा पट्टी के अंदर भी 21 यहूदी बस्तियों का निर्मान किया था लेकिन साल 2005 में अंतराश्वी और घरेलू दबाओ के तहल इस्रैल ने गाजा से लगबद 9000 इस्रैली निवासियों और अपनी आर्मी को गाजा पट्टी से वापिस बुला लिया था जिससे इस अलाके पर फिलिस्तीन का राज हो गया लेकिन धीरे धीरे ये पूरा इलाका हमास का गड़ बन गया हमास में अब इस्रैल पर बहुत प्रूर हमला किया है जिसके बाद यहां इस्रैल के हमलों में बड़ी संख्या में फिलिस्तीनी भी मारे जा रही है मौत अम्हाउ जाना प्मालूमाथ अजजल मौत उन्हाउमाजाँ उल मौत नाना मने त gray college और 1219 प्रॐबश जाना झिरे կाटाउ़। 220,密ंगे बातावाउाई ने प्मालूमात प्मालूमा जाना मौत अना तमन्हाई यॉपाईंगे उसा आना है कि अगर इस्राइल गाजा के अंदर अपने टैंक ले जाता है तो फिर ये जरूरी है कि अपने टैंकों को बचाने के लिए पहले गाजा पटी के सारे हमास के ठिकाने नश्ट किये जाएं क्योंकि हमास के पास एंटी टैंक मिसाइल भी हो सकते हैं जिसकी वज़े से इस्राइल के टैंकों को बड़ा खत्रा भी हो सकता है